ओम नमः शिवाय। यूट्यूब पे आजकल आप देख सकते हैं, जितने भी आप vashikaran mantra सर्च करोगे, आप ज़रा सा vashikaran टाइप करोगे, आपको दुनिया भर के vashikaran mantra मिलेंगे। और जब आप उनको प्रयोग करोगे तो आप देखेंगे कि जितना उनमें बताया गया है उसका मात्र एक या दो परसेंट तक ही काम होता है या असर होता है। जितना वो वायदे करते हैं उतना वो उन पर खरा नहीं उतरते। तो मैं इसी श्रृंखला में आपके लिए एक ऐसा vashikaran mantra या totka लेके आया हूँ जो आपके लिए बहुत ही दुर्लभ साबित होगा, या यूँ कहिए कि वो आपके काम बना देगा। इस vashikaran में कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी और ना कुछ आपको ऐसा जंगलों में जाना है या कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है। इसमें जो सामग्री चाहिए वो आप सबके पास बचपन से लेके जब तक आपकी मृत्यु नहीं होती तब तक वो आपके पास रहती है। मेरा कहने का तात्पर्य है आपके नाखून। आज का जो हमारा vashikaran का विषय है ये है नाखून। आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने नाखूनों की मदद से भी आप vashikaran कर सकते हैं और ये सौ प्रतिशत होता है। आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने नाखून काटने हैं, अपने दोनों हाथों के और अपने दोनों पैरों के। जब आप अपने नाखून काट लेते हैं सारे, तो उनको फेंकना नहीं है, उनको संभाल के रखना है। उनको संभालिए और उनको ना आपको आग लगा के जलाना है। मतलब इस तरह से जलाना है बिल्कुल संभाल के कि उनकी राख बने, और वो जो राख बनेगी उस राख को बिल्कुल संभाल के रखना है। अब आप ये देख लीजिए कि आपको किसके ऊपर vashikaran करना है। अगर आप एक साधक हैं, मान लीजिए अगर आप एक पुरुष हैं तो आप स्त्री पर vashikaran करना चाहेंगे तो इसमें इतनी अधिक कोई भी समस्या नहीं आती। अगर आप स्त्री पर vashikaran करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ वो जो राख है वो आपको स्त्री के खाने में मिला देनी है चुपके से। एक बार अगर वो राख खाने में मिल गई और वो खाने मतलब उसने खा लिया, तो इस तरह से उसके अंदर परिवर्तन आएगा कि आप हैरान हो जाएंगे, आप भौचक के रह जाएंगे कि ये हो कैसे गया। और अगर आप एक लड़की हैं और या फिर कन्या, अगर आप चाहती हैं कि आप किसी के ऊपर vashikaran करें तो आपको सिर्फ वो जो राख है उसको संभाल के रखना है। ध्यान रहे चौबीस घंटे से पहले पहले वो खिला देनी, जैसे अभी जलाया तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर ही वो राख आपको खाने में मिला के खिला देनी है। जैसे ही आप वो राख खिलाएंगे, सामने वाला अमुक व्यक्ति या जो भी वो होगा उसके मन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा और वो ना चाहते हुए भी आपकी तरफ अग्रसर होने लगेगा। और ये इतना प्रभावशाली vashikaran totka है कि इसको आप एक बार करेंगे तो ये हो सकता है आपके ज़िंदगी भर आप इसको प्रयोग करें।
ये बहुत ही दुर्लभ है, लेकिन इसके अंदर मैंने बताया था ना, हमेशा कहीं ना कहीं पाबंदिश लग जाती है या आपके ऊपर रोक लग जाती है जब ऐसे काम करते हैं। तो आपको ये जो काम है ये आपको पूर्णिमा के दिन करना है, जब पूरा चांद होता है, या फिर आप अमावस्या के दिन जब पूरा अंधेरा होता है, उस दिन ये कर सकते हैं तो आपको ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन किसी कारणवश आप उस दिन नहीं कर पाते हैं तो आप इसको किसी भी दिन कर सकते हैं, ये आपको असर तो ज़रूर देगा। लेकिन एक बार अगर कोई इसे खा ले, मतलब आपके जो नाखून हैं उसकी राख को, और कोई वशीभूत हो जाए, तो फिर वो ज़िंदगी भर तक आपका बना रहेगा। आप किसी के साथ किसी की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए प्रयोग ना करें, क्योंकि बहुत ही शक्तिशाली प्रयोग है और जिसने एक बार आजमा लिया उसके साथ वो सदा के लिए रह जाता है, यानी हमेशा के लिए वो उसका ही बन के रह जाता है। फिर आप उससे अगर पीछा भी छुड़ाना चाहेंगे तो आप नहीं छुड़ा सकते, इसलिए हम आपको पहले ही बता देते हैं। जब भी आप ये प्रयोग करें, सौ बार सोच लें कि मैं किसके लिए कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ। तत्पश्चात इस प्रयोग का आप शुरुआत करें और इस प्रयोग को करने से पहले <clears throat> हमेशा की तरह थोड़ा सात्विक होना ज़रूरी है। माट मी, मांस, मीट, अंडा इत्यादि से थोड़ा दूर रहने की ज़रूरत है। जब ये प्रयोग सफल हो जाए उसके आप बाद दोबारा आप ये खा सकते हैं। आपको ऐसे ही चमत्कारी टोटके हमेशा मिलते रहेंगे मेरे चैनल पे। आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन रखिए और जुड़े रहिएगा हमारे साथ Durlabh Samagri में। ओम नमः शिवाय।